राष्ट्रपति द्रोपदी मुर्मू की सफलता की कहानी। द्रौपदी मुर्मू का जन्म 20 जून उन्नीस सौ अट्ठावन को ओडिशा के मयूरभंज ज़िले के बैदापोसी गाँव में एक जनजातीय परिवार में हुआ था। इनके पिता और दादा दोनों पंचायती राज सिस्टम के पॉलिटिक्स से जुड़े हुए थे। अपनी प्राइमरी और सेकेंडरी एजुकेशन कंप्लीट करने के बाद एक स्कूल में टीचर के रूप में सबसे पहले इन्होंने अपनी टीचिंग करियर की शुरुआत करी और इसी दौरान ओडिशा के रायरंगपुर में स्थित श्री औरोबिंदो इंस्टीट्यूट में अपने प्रोफेसर के रूप में काम किया। इसके अलावा इन्होंने गवर्नमेंट ऑफ ओडिशा के इरिगेशन डिपार्टमेंट में जूनियर असिस्टेंट के रूप में भी काम किया और इसके बाद पॉलिटिक्स में भी इनकी एंट्री हुई। उन्नीस सौ सत्तानवे में इन्होंने भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन किया और रायरंगपुर नगर पंचायत से काउंसलर के पोस्ट के लिए इलेक्शन लड़ी, जहाँ से इन्हें इलेक्ट भी कर दिया गया और अगले दो साल तक मुर्मू ने उसी पंचायत की चेयरपर्सन के रूप में ज़िम्मेदारी संभाली। पॉलिटिक्स में इनके एक्टिवनेस को देखते हुए इन्हें बीजेपी की अनुसूचित जनजातीय मोर्चा का नेशनल वाइस प्रेसिडेंट बना दिया गया। साल 2000 के ओडिशा असेंबली इलेक्शन में नेता के पद के लिए खड़े होकर अपने पॉलिटिकल करियर को एक कदम और आगे बढ़ाया और रायरंगपुर असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी से नेता के रूप में इन्हें सेलेक्ट कर दिया गया। मार्च 2000 से 2002 के बीच इन्हें कॉमर्स एंड ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट के मिनिस्टर की ज़िम्मेदारी भी सौंपी गई और 2002 के बाद से इन्होंने मिनिस्ट्री ऑफ फिशरीज और एनिमल रिसोर्सेज डेवलपमेंट डिपार्टमेंट को भी संभाला। लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर के रूप में अपने कार्यकाल के दौरान मुर्मू के कामों को देखते हुए इन्हें नीलकंठ अवार्ड फॉर बेस्ट नेता से भी नवाजा गया। इसके बाद 2004 में फिर दोबारा नेता के रूप में सेलेक्ट किया गया। वहीं दूसरी तरफ़ 2006 से 2009 तक मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट के बीजेपी प्रेसिडेंट के साथ साथ बीजेपी अनुसूचित जनजातीय मोर्चा के स्टेट प्रेसिडेंट के रूप में मुर्मू काम करती रहीं। मुर्मू की पॉलिटिकल लाइफ में सब कुछ सही चल रहा था, लेकिन अचानक उनके पर्सनल लाइफ में कुछ बहुत बड़ी परेशानियाँ आईं, जिन परेशानियों ने उन्हें हताश कर दिया। साल 2009 में एक एक्सीडेंट की वजह से द्रौपदी मुर्मू के बेटे की डेथ हो गई, जिनकी वजह से इनके मेंटल हेल्थ पर काफ़ी असर पड़ा और ये काफ़ी समय तक डिप्रेशन में रहीं। इसी के कुछ समय बाद साल 2013 में इन्होंने अपने दूसरे बेटे को खो दिया और कुछ ही महीनों बाद इनके हस्बैंड की भी मृत्यु हो गई और इन घटनाओं के बाद किसी के लिए भी डिप्रेशन में जाना स्वाभाविक था। द्रौपदी के अनुसार अपने इस डिप्रेशन मेंटल जोन से बाहर निकलने के लिए वो ब्रह्मा कुमारी संस्था से जुड़ी, जिससे इन्हें काफ़ी मदद मिली और इस स्थिति से बाहर निकलने के बाद इन्होंने जनता की सेवा करने की अपने लक्ष्य पर दोबारा काम करना शुरू किया और 18 मई 2015 को द्रौपदी ने झारखंड की गवर्नर के रूप में शपथ ली। द्रौपदी का ये शपथ न सिर्फ इनके समाज के लिए गर्व का विषय था, बल्कि ये उड़ीसा के पूरे जनजातीय समाज के लिए भी गर्व का विषय था, क्योंकि द्रौपदी मुर्मू ओडिशा की पहली महिला जनजातीय थी जिन्हें गवर्नर के रूप में अपॉइंटमेंट किया गया था। इसके साथ ही मुर्मू झारखंड के गवर्नर के रूप में ज़िम्मेदारी संभालने वाली भी पहली महिला थी। इस तरीके से गवर्नर के रूप में इनका शपथ लेना महिलाओं के लिए भी गर्व का विषय बना। पाँच साल के टर्म के लिए गवर्नर बनने के बाद मुर्मू ने अपने इस टर्म को पूरा किया। अपने कार्यकाल के दौरान द्रौपदी ने कई ऐसे बिल्स को रेफ्यूज किया जिसे झारखंड विधान सभा में स्थान मिल चुका था। इसके साथ ही गवर्नर के रूप में कार्यरत रहते हुए द्रौपदी मुर्मू ने कोरोना के समय में वीडियो कॉन्फ्रेंस के ज़रिए अपने कई इनिशिएटिव को आगे बढ़ाया। अपने कार्यकाल के दौरान ही मुर्मू ने अनाउंस किया, उनकी मृत्यु के बाद उनकी आँखों को रांची के ही कश्यप मेमोरियल आई हॉस्पिटल में डोनेट कर दिया जाए और फिर द्रौपदी मुर्मू की डिप्लोमेटिक वर्क एथिक्स और विजनरी गोल्ड को देखते हुए इन्हें प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया 2022 के इलेक्शन के लिए एनडीए की ओर से नॉमिनेट किया गया। मतलब अब ये कहने में कोई शक नहीं है कि द्रौपदी मुर्मू हमारे देश के अगले प्रेसिडेंट होंगी और देश के सबसे बड़े पद की ज़िम्मेदारी संभालने वाली वो पहली जनजातीय महिला भी होंगी। खैर, इससे पहले भी 2012 के प्रेसिडेंटल इलेक्शन में अनुसूचित जनजातीय कम्युनिटी से ही बिलोंग करने वाले पुनरो अतितोग संगमा को प्रेसिडेंट पद के लिए नॉमिनेट किया गया था, लेकिन उनका नॉमिनेशन सत्ताधारी पक्ष की तरफ से नहीं था, इसलिए उन्हें हार का सामना करना पड़ा। द्रौपदी मुर्मू का भारत के प्रेसिडेंट के रूप में सेलेक्ट किया जाना भारत में मौजूद समानता की व्यवस्था का अब तक का सबसे बड़ा सबूत है। देश के सबसे बड़े पद तक जनजातीय कम्युनिटी की एक महिला का पहुंचना न सिर्फ जनजातीय कम्युनिटी को बल्कि महिलाओं को भी संघर्ष के इस दौर से गुजरने के लिए प्रेरित करेगा। दोस्तों, ये थी हमारे देश की प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू की कहानी। ये आपको पसंद आई होगी और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि वो भी द्रौपदी मुर्मू की महानता से प्रेरित हो सकें। धन्यवाद।